जैसे हमने turn on पर click किया यहाँ पर process start हो चुका है और आप लोग यहाँ पर देख सकते हो मेरी profile as a page convert हो चुकी है अब भी जो आप लोग देख रहे हो मेरी normal facebook profile है जैसा कि आप सभी लोग की होती है और आप जो आप लोग देख रहे हो मेरी professional profile है I mean है पर profile type page में है पर मेरी profile convert हो अगर आपको भी profile type page में अपनी profile को convert करना है तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप अपनी profile को as a page convert कर सकते हो normal profile को as a page convert करने के लिए आपको यहां पर कुछ process करने वहते हैं सो सारे process आपको बताएंगे लेकिन नीचे जो लाल वाल बटन देख रहा है और सब्सक्राइब करने के लिए यूट्यूब ने दिया है तो सब्सक्राइब करो यार वीडियो देख रहे हो सब्सक्राइब नही दिखा देते हैं आप लोग यहां पर देख सकते हो अभी हमारी यहां पर normal सी profile है तो इसको हम अभी यहां पर page में convert करके आपको live proof दिखाएंगे तो अभी आपको करना क्या है simply यहां पर three dot पर click कर देना है और जैसा कि आप लोग यहां पर देख सकते हो turn on professional mode यहां पर हमारी profile में आ रहा है तो हम अपनी profile को as a page convert कर सकते हैं अभी लेकिन अगर आपके phone में यह वाला option नहीं है तो आपको करना क्या simply आपको यहां से अपनी profile का link copy कर लेना है यहां पर copy link पर click करके copy कर लेना है तो हमने यहां पर copy कर लिया है इसके बाद आपको back आना है back आने के बाद आपको यहां पर click करना है दिन आपको जाना है private यहनी कि आपको यहां पर click करना help and support पर then help center पर click कर देना है इसके बाद आपको यहां पर search bar में search कर लेना है मैं आपको यहां पर बदा देता हूं क्या search करना है आपको यहां पर search करना है profile to page convert आपको यहां पर search करना है profile to page convert जै जाएंगे पहला वाल आपको यहां पर दिख जाता है how do I switch into my profile और page in the new page experience आपको यहां पर click कर देना है इसके बाद आपके सामने यहां पर कुछ इस टाइब को article आ जाएगा आप आपको यहां पर scroll करके थोड़ा आपको यहां पर दिख रहा होगा what is this helpful तो अब simply आपको आपको नो पर click कर देना है इसके बाद चार options आएंगे परले दा information is confusing दूसरे दा solution does not work और तीसरा यहां पर आपको दिख जाता है I don't like the product or privacy और यहां पर चौथा है other तो simply आपको यहां पर click करना है the solution does not work और फिर आप यहां पर तीस चौथा option भी select कर सकते हो इसके बाद आपको यहां पर optional में क्या लिखना है मैं आपको सबसे पहले आपको यहां पर जाना है वीडियो के description box में और यहां पर आपको एक message लिखवा मिल जाएगा आप लोग उसको copy कर लिजएगा कुछ इस type से मैं आपको दिखा दिता हूँ कुछ इस type से यहां पर एक message लिखना है जो कि facebook team को मिलेगा तो हम पर इतना message टाइब कर दिया है दिन आपको यहां पर प्रोफाइल का link जो अपनी copy कर इसको यहां पर paste कर दिया है तो हमारा पहले से professional mode यहां पर आ चुका है हमारी profile में तो हम यहां पर क्लिक करेंगे लेकिन आप लोगों को यहां पर संमीट पर क्लिक करने के पाद आपको अपनी प्रोफाइल में बैक आना 24-48 घंटे के अंदर चेक करना है आपको पर क्लिक करना है आपको यहां पर प्रोफेशनल मॉड मोड वाला औप संदिख जाएंगा मैं आप पर professional mode में जा करके दिखालता हूँ यहां पर turn on पर click करते हैं जैसे हमने turn on पर click किया यहां पर process start हो चुका है और आप लोग यहां पर देख सकते हो मेरी profile as a page convert हो चुकी है आप लोगों के सामने मैंने यहां पर आपको live proof अपनी profile को ऐसा page convert करके दिखा दिया है तो इस तरीके से आप लोग अपनी normal सी profile को as a page convert कर सकते हो बिना किसी problem के वीडियो चला लगा तो लाइक करना आप हमें Facebook पर भी follow कर सकते हो link वीडियो के description box में मिल जाएगा और आपको इस वीडियो से related कोई दिक्कत है तो आप comment करके बता सकते हो और चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया तो subscribe कर लेना तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही जल मिलेंगे एक नए वीडियो ने topic के साथ तब तक लिए ठीक है बाई बाई